hindi की कक्षा में आप सबका स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा छः, विषय hindi. काव्य हमारा दिया गया है फिफ्थ, जय विज्ञान की। इस इकाई में जय जवान जय किसान के साथ विज्ञान की बात की गई है। वैज्ञानिक खोजों की वजह से जो उपकरण है बने हैं उनका सारे विश्व पर प्रभाव रहा है। उन प्रभावों के कारण आज सारा विश्व विभिन्न प्रकार से सुख सुविधाओं का अनुभव कर रहा है। तो बच्चों, आज हमें एक पोयम पढ़नी है जय विज्ञान की। वो जवान की तो जय है, किसान की भी जय है, साथ में विज्ञान की भी जय है। आज विज्ञान के ऐसे कई उपकरण हैं जो उपकरण की वजह से हमारे काम आज जो हो रहे हैं वो बहुत ही आसानी से हो रहे हैं और ढेर सारी हमें उससे खुशियाँ भी मिल रही है। विज्ञान ने हमें सुख सुविधाओं के अनेक साधन दिए गए हैं। अब उनमें मोबाइल, computer आदि भी शामिल हो गए हैं। computer में ईमेल और इंटरनेट जैसी कई सुविधाएँ हैं। इस कविता में हमें किसान जवान के साथ विज्ञान की भी बात कही गई है। तो बच्चों, आप जानते ही है कि पहले के समय में जो ये इंटरनेट नहीं था, computer नहीं था, तो लोगों का काम थोड़ा कठिन हो गया था। लेकिन आप ढेर सारे विज्ञान के ऐसे आविष्कार आ गए हैं, उसकी वजह से हमारा काम आसान हो गया है और हमें ढेर सारी सुख सुविधाएं भी प्राप्त हो रही है। तो चलो आइए अब हम पोयम काव्य की तरफ पंक्तियाँ देखें। जय जवान की जय किसान की जय हो जय विज्ञान की। जय जवान की जय किसान की जय हो जय विज्ञान की। सुविधाओं का शुरू सिलसिला विलासिता की खुशबू है, बचत समय की और शक्ति की अब विकास का जादू है। नए नए उपकरण बनाए नूतन अनुसंधान की। जय जवान की जय किसान की जय हो जय विज्ञान की। बच्चों, जवान की तो जय है और किसान की भी जय होनी चाहिए, साथ में हमारे विज्ञान की भी जय होनी चाहिए, क्योंकि विज्ञान के ऐसे आविष्कारों, वैज्ञानिक आविष्कारों से सुविधाओं का क्रम मीन्स कि एक के बाद एक शुरू ही रहा है, हुआ है। उनसे लोगों को सुख भोग, वृद्धि मीन्स कि आगे बढ़ना ही सिखाया है। उसके साथ साथ हमें समय और शक्ति की भी बचत होती है और वे जादू की तरह उनका विकास होता है। ये तो हम जानते हैं कि पहले इतने आविष्कार नहीं थे, तब हमें बहुत ही कठिन था, लेकिन आज हमें जो विज्ञान के नए नए उपकरण मीन्स कि नए नए साधन मिले हैं, उनसे हमें ढेर सारा फ़ायदा भी हुआ है। मीन्स कि नई नई जो खोज हुई है उस उसके उसके ऊपर हमें ढेर सारा अनुसंधान अनुसंधान मीन्स की खोज एक के बाद एक ऐसे हो रही है। तो पहले के समय में बच्चों देखो कि अगर बिजली नहीं थी तो बिजली नहीं थी तो बिजली की वजह से जो आज भी काम हो है हो रहे वो बहुत ही इजी इजी तरह से हो रहे थे। लेकिन पहले सम पहले के समय में बिजली नहीं थी तब पंखा नहीं चल रहा था। जो पानी हम स्विच ऑन करते हैं और आ जाता है हमारी टंकी में से, वो पहले नहीं आता था। पहले से पहले कुएँ में से पानी हमें खुद से निकालना पड़ता है। तो बिजली की मदद से आज ढेर सारे ऐसे जो आविष्कार आए हैं उसकी वजह से हमारा काम और भी आसान हो गया है। मोबाइल पर बातें करिए, पेजर फेस फैक्स मुस्कुराते, पल में जयपुर पल में मथुरा मानव आज पहुँच जाते। विजय से मिलती जिस पथ पथ चल डगर वही आसान की। जय जवान की जय किसान जय हो जय विज्ञान की जय हो जय विज्ञान की। मोबाइल पर बातें करिए, पेजर फैक्स का उपयोग कीजिए। और आज के समय में अगर हमें किसी से बातें करनी है तो हमें ऐसे ही नम हाथ में मोबाइल लिया और उसमें नंबर डायल किए और डायरेक्टली उनसे बात होती थी। लेकिन पहले के समय में मोबाइल नहीं होता था, तब संदेशा देने के लिए हमें मोबाइल नहीं था, तब हमें लैंडलाइन फ़ोन का यूज़ करना पड़ता था या तो किसी पीसीओ पर फ़ोन पर आधार रखना पड़ता था। और अब तो ऐसा हो गया है मोबाइल आने से कि अब हमें जब भी किसी से बात करनी है तो हम नंबर डायल करेंगे और घुमाएंगे तो आ जाएगा। फिर पेजर फैक्स का उपयोग किया जाता है। आज उन्हीं से हमें संदेशा भेज देते हैं। और पल में जयपुर और पल में मथुरा कि आज हमें पल में जयपुर जाना है, पल में मथुरा मीन्स कि आज हवाई जहाज हवाई सफ़र हवाई जहाज़ हो गया है। तो हवाई हमें एरोप्लेन प्लेन विमान इनकी इन, इनकी मदद से आज हम पल में वहीं पहुंच जाते हैं तो पल में वहीं पहुंच जाते हैं। और जिस पर चलने से जल्दी पहुंचने का आनंद मिलता है, वे रास्ता भी विज्ञान ने आसान कर दिया है। अगर हमें कहीं भी जाना है तो हमें टिकट होती है, वो भी अभी ऑनलाइन हो रही है, वो भी इंटरनेट के माध्यम से। तो वो वहाँ पर हमारा बुकिंग हो जाता है और हमें पहले, अभी पहले के समय में तो क्या होता था कि बहुत कहीं भी बाहर जाना होता है, जैसे कि जयपुर, मथुरा, तो बहुत टाइम लगता था। ट्रेन में जाए तो, बस में जाए तो, लेकिन अब तो हवाई सफ़र हो गया है, इसलिए जल्दी से पहुँच जाते हैं। लेकिन जिस पथ पर डगर वही आसान की, मीन्स कि वही रास्ता आसान कर दिया है, बट किसने? विज्ञान ने। computer की क्रांति आ गई, इंटरनेट की परछाई, अदर अदर पर खुशहाली की गंगा यमुना लहराई। बच्चे नए सदी के बोले दूनी अपनी शान की, जय जवान की जय किसान की जय हो जय विज्ञान की। computer के कारण जीवन में सभी लोगों का जीवन में बदलाव आ गया है। इंटरनेट है वह सबको सुख दे रहा है, लेकिन अगर हम उसका सही तरह से उपयोग करें तो ढेर ढेर सारे बच्चे पे के पास मोबाइल होता है, लेकिन वो उपयोग किस तरह से करते हैं, बहुत मोबाइल में देखते रहते हैं कुछ ना कुछ। लेकिन अगर वह आपको उपयोगी है तो ही उसको देखो, सर्च करो, नहीं तो टाइम अपना वेस्ट मत करो, बर्बाद मत करो, क्योंकि समय है वो इतना कीमती है कि समय है वो कभी वापस दोबारा नहीं आता है। और इस इसके और इसके उपयोग से सभी के होठों पे मुस्कान छा गई है। मुस्कान मीन्स की हंसी आ गई है, खुशहाली छा गई है, जैसे उन पर गंगा यमुना की लहर उठी है। और आज के बच्चे क्या बता रहे हैं कि दूनी है अपनी शान की, मीन्स की आज का समय है वो पहले पहले जैसा समय था उससे कहीं ज़्यादा आज का समय सुख सुविधाएं मिलती है। और हम इस बदलते विकासशील युग में समय के साथ चलेंगे तभी हम दुनिया में यश पा सकेंगे, है ना बच्चों? कि अगर हमें समय के साथ कोई भी काम करेंगे तभी, नहीं तो हम तो क्या सोचते हैं कि ऐसे ही हो जाएगा, लेकिन नहीं, ऐसे नहीं होता है। जो भी काम होता है वो हमें अपना समय पे करना होता है, तभी तो अपनी समय की शान है, दुनिया अपनी शान की।
चले समय के साथ तभी तो दुनिया में यश पाएँगे, इस वसुधा पर स्वर्ण सवेरा निज प्रयास से लाएँगे। फिर करनी शुरुआत सभी को मानवता के ज्ञान की। जय जवान की जय किसान की जय हो जय विज्ञान की जय हो जय विज्ञान की। समय के साथ चले तो ही दुनिया में हम यश पा सकेंगे। हम बदलते विकासशील युग में समय के साथ हमें ही चलना है। हमारी इस तरह पर हम सब अपने अथक प्रयास से, मीन की बहुत ही कड़ी मेहनत से हमें सुनहरा सवेरा लाएँगे। इस विकास गाथा को आगे बढ़ाने के लिए बाद ही हम मानवता के गान की शुरुआत फिर से कर सकते हैं। हमें अपने प्रयास से वो समय के साथ बदलते रहना है। समय तो अपने आप चला जाएगा। इस वसुधा, वसुधा मीन्स की धरती पर, अगर हमें इस धरती पर कुछ अच्छा सब लाना है तो सबसे पहले तो हमें खुद को प्रयास करना है। खुद प्रयास करेंगे तभी तो हम समय के साथ आगे बढ़ेंगे और जो भी ये विज्ञान के आविष्कार है उनका हम सही तरह से, सही ढंग से हम उपयोग करना चाहेंगे। फिर हमें मानवता के गीतों की फिर से वापस शुरू करनी है। बच्चों, अब हम देख इस पोयम को आपको लर्न भी करना है और अपनी सी डब्ल्यू नोटबुक्स में राइट भी करना है। चलो अब देखें अभ्यास। क्या होता बताइए। यहाँ पर क्या करना है बच्चों, प्रश्नों के उत्तर दिया है। जो पहला क्वेश्चन दिया गया है उसको क्या करना है, आपने आप टेक्स्ट बुक में से रीड करना कि टेप रिकॉर्डर या सीडी के जरिए काव्य का श्रवण एवं समूह गान कीजिए। सुनना है और खुद को लर्न भी करना है। और दूसरा क्वेश्चन दिया है, क्या होता है बताइए। यहाँ पर हमें तीन क्वेश्चन दिए हैं कि यदि मोबाइल की खोज नहीं होती तो, तो बच्चों यदि मोबाइल की खोज नहीं होती तो क्या होता कि यदि मोबाइल की खोज नहीं होती तो सबसे पहले तो हमें किसी से बात करनी होती है, जब मन चाहे तब तब नहीं कर सकते थे। हमें संदेश दे, किसी से हमें बात करनी है, मीन्स कि कोई संदेश देना है, कोई मैसेज देना है, तो हमें लैंडलाइन फ़ोन का यूज़ करना होता है या तो पीसीओ का फ़ोन का। और अभी हम जेब में जैसे मोबाइल डालकर बात कर, जब चाहे बात करनी है तब निकाला, वैसे हम नहीं कर पाते थे, तब बात करने की सुविधा नहीं होती थी।
सेकंड, यदि हम समय और शक्ति का सही उपयोग नहीं करते तो, ये बच्चों बहुत ही प्रश्न इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यदि हम समय और शक्ति का सही उपयोग नहीं करते तो तो आज देश ने जो प्रगति है की है वह नहीं होती। अगर हम समय का सही उपयोग नहीं करते तो आज जो देश ने प्रगति की है वो कभी नहीं होती। तो हमें हमेशा समय के साथ ही चलना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन है, यदि computer, फैक्स और इंटरनेट आदि का आविष्कार नहीं हुआ होता तो, अभी आविष्कार है, इंटरनेट ये सब है, इसलिए कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। अगर नहीं हुआ होता तो क्या होता? तो यदि computer, फैक्स, इंटरनेट आदि साधनों का विकास नहीं हुआ होता तो हम जितनी तेज मीन की फास्ट और सही ढंग से, सहज ढंग से प्रगति कर रहे हैं वह संभव नहीं हो न होती। तो अगर विज्ञान का आविष्कार नहीं होता इंटरनेट का, तो क्या हम, हम व्हाट्सएप में मैसेज भेज सकते थे? फिर गूगल पे कुछ सर्च करना है तो कर सकते थे? नहीं। ढेर सारे ऐसे जो कार्य है वो हम बिल्कुल नहीं कर सकते अगर इंटरनेट का आविष्कार नहीं हुआ होता तो। अब यहाँ पर समान प्रास वाले शब्द दिए गए हैं, आपको उदाहरण दिया गया है, आपके इसका आंसर पीडीएफ में दिए गए हैं। जैसे कि लिखावट, रुकावट तो सजावट, वैसे ही आपको शब्द नीचे बनाना है। लिखावट तो रुकावट, सजावट, मिलावट। आर्थिक तो धार्मिक, तार्किक, सामाजिक, मार्मिक। इसी तरह से आपको इसके आंसर भी लिखने हैं। यहाँ पर दिया गया है कम स्वाध्याय के प्रश्नों के उत्तर दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, computer और इंटरनेट से हमें क्या लाभ हुए हैं? तो बच्चों आप सोचो कि computer और इंटरनेट से आपको क्या लाभ हुए हैं। तो computer है वो बड़ी से बड़ी काउंटिंग मीन्स की गणना, उसको कुछ भी काउंटिंग करना है तो जल्दी से एक सेकेंड मीन्स की पलक झपकते ही हो जाता है। बटन दबाते हैं तो वे पूरा हमारा खाता होता है, अकाउंट होता है, वो सामने आ जाता है। फिर घर बैठे बैठे क्या हो जाता है, तो घर बैठे बैठे रेलवे की टिकट बुक हो जाती है, हवाई सफ़र की हो जाती है, ढेर सारी ऑनलाइन बुकिंग हो जाती है। फिर घर बैठे बैठे मुद्रण कार्य किया जा सकता है। मुद्रण कार्य मीन्स कि पैसे का व्यवहार किया जा सकता है। जैसे कि computer का computer है वो तमाम क्षेत्रों में सिद्ध होता है, मीन्स कि उससे हो सफलता ही मिलती है computer का। computer इंटरनेट है वो ज्ञान जानकारी का भंडार है। वो किसी भी क्षेत्र में संबंधित पूरी प्रामाणिक जानकारी मिल सकती है। उसमें जो भी इंफॉर्मेशन होती है वह सब सही होती है। तो computer और इंटरनेट से हमारे समय की बचत होती है कि जो काम हम एक घंटे डेढ़ घंटे में होता था वो पाँच दस मिनट में हो जा रहा है computer में। हमें नए ज़माने की अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो हम किस पे सर्च करेंगे? गूगल पे। तो नए ज़माने नए ज़माने की जानकारी विश्व में कहीं भी हो वो माहिती प्राप्त होती है। किसके माध्यम से? इंटरनेट के माध्यम से। बैंक, रेलवे ये सब तो आसानी से कर सकते हैं और इंटरनेट है वो जानकारी का एक भंडार है। सेकंड क्वेश्चन, समय और शक्ति की बचत कैसे होती है? तो computer जैसे वैज्ञानिक उपकरणों के प्रयोग से समय और शक्ति की बचत होती है। किन उपकरणों के माध्यम से संदेशा व्यवहार हो सकता है? अगर हमें किसी को संदेशा भेजना है तो हम किस उपकरणों से, जैसे कि टेलीफोन है, मोबाइल है, फैक्स है, जैसे उपकरणों के माध्यम से संदेशा व्यवहार हो सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर, हम धरती पर सुख सुविधाएँ कैसे निर्माण करेंगे? अगर हमें धरती पर सुख सुविधाएँ चाहिए तो हम कैसे निर्माण कर सकते हैं? तो कि हम विज्ञान के नए उपकरण जो है उसका सही तरह सही तरह से उपयोग करना है और हम सब मिलजुल कर समय के साथ चलेंगे और इस विकास गाथा है उसको आगे निज प्रयास मीन्स कि रेगुलर उसका यूज़ करेंगे तो आगे बढ़ाएंगे और धरती पर सुख सुविधाओं को निर्माण कर सकेंगे अगर समय के साथ चलेंगे तो। प्रश्न पाँच, क्या करने से हम दुनिया में यश पा सकते हैं? कि हम क्या ऐसा कर सकते हैं कि दुनिया में हम यश पा सके? नए जमाने के नए विचारों और समय के साथ आगे बढ़े तो दुनिया में यश पा सकते हैं। प्रश्न छः, तुम्हें विज्ञान का कौन सा आविष्कार सबसे अच्छा लगता है और क्यों? बच्चों, इस प्रश्नों का इस प्रश्न का उत्तर आप अपने तरीके की भी लिख सकते हैं, क्योंकि सबको विज्ञान के अलग अलग आविष्कार पसंद है। जैसे कि मुझे पसंद है इंटरनेट, तो आपको इंटरनेट ना पसंद हो कि मुझे विज्ञान के सभी आविष्कार अच्छे लगते हैं, पर उनमें सबसे अच्छा लगता है इंटरनेट, क्योंकि वह हमें पूरे विश्व की माहिती प्रदान करता है, मीन्स कि सभी माहिती हम उनसे ले सकते हैं। तो बच्चों, किसी को अगर टेलीविज़न पसंद है तो क्या लिख सकते हैं कि हमें टेलीविज़न का आविष्कार सबसे अच्छा लगता है, क्योंकि वह तरह तरह से मनोरंजन दिखाता है, कोई न्यूज़ होता है तो दिखाता है, ढेर सारा उसमें आता है, इसलिए इस तरह से आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं।
यहाँ पर भावार्थ दिया है, जिसका आंसर पीडीएफ में दिया गया है कि computer की क्रांति आ गई, इंटरनेट की परछाई, अदर अदर पर खुशहाली की गंगा यमुना लहराई, बच्चे नए सदी के बोले दूनी अपनी शान के। पीडीएफ में आंसर दिया गया है, क्वेश्चन आपको टेक्स्ट बुक में से देखकर लिखना है। भावार्थ की पंक्तियाँ कि हमारे नए युग में computer की तो क्रांति आ गई, उसके बाद में तो इंटरनेट आया है, जिसने भी विश्व की कोई भी जानकारी सब तक पहुंचाई है, जिसने सभी मानवी के ऊपर मीठी सी मुस्कान छा गई है, जैसे कि गंगा यमुना की लहर उठी है। और नए जमाने के बच्चे क्या कहते हैं, आज के समय के हमारे के युग की शान बढ़ गई है। तो भावार्थ है वो भी आपको सी डब्ल्यू में लिखना है। दूसरी पंक्तियाँ दी गई है, चले समय के साथ तभी तो दुनिया में यश पाएंगे, इस वसुधा पर स्वर्ण सवेरा निज प्रयास से लाएंगे, फिर करनी शुरुआत सभी को मानवता के गान की। जय जवान की जय किसान के। हम सब बदलते विकासशील युग में समय के साथ चलेंगे, तभी दुनिया में हम यश पा सकेंगे। हमारी इस धरा, धरा मीन्स वसुधा मीन्स धरा, धरती पर कि सब अपने अथाग, अथाग मीन्स कि ढेर सारा प्रयास करेंगे, तभी ये धरती है वो सुनहरा सवार लाएगी। इस विकास गाथा को अगर हमें इसे आगे बढ़ाना है तो हमें क्या करना है, समय के साथ चलना है। उसके बाद ही हम मानवता के गान की शुरुआत फिर से करेंगे। यहाँ पर निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। यहाँ पर बच्चों आपको जो शब्द दिए हैं उनका आपको वाक्य में प्रयोग करना है, जैसे कि मैक्स सेंटेंस में। तो सबसे पहले देखिए उपकरण। तो उपकरण के बारे में हम लिख सकते हैं कि आजकल बिजली के उपकरण महंगे हो गए हैं। उपकरण ने हमारे सारे विश्व पर अच्छा प्रभाव डाल किया है। वैसे ही मोबाइल, मोबाइल का उपयोग बच्चों ज़रूरत के मुताबिक ही करना चाहिए। मेरी बहन ने मुझे मोबाइल दिया है। छोटे बच्चे को मोबाइल का उपयोग बिल्कुल करना नहीं चाहिए। computer, तो computer के आने से ढेर सारे कार्य आसानी से हो गए हैं। तो कई बच्चे हैं वो computer में खेल खेलते हैं, कई है वो लिख सकते हैं। computer है वो एक विज्ञान का आविष्कार है। इसी तरह से आप अपने मन पसंदीदा वाक्य बना सकते हैं। फिर प्रश्न चार है, चित्र देखकर अपनी कॉपी में वाक्य लिखिए। यहाँ पर आपको चित्र मिला है, चित्र के ऊपर आपको क्या कर रहा है, कि इस चित्र में क्या आपको दिखाई दे रहा है वे आपको लिखना है। ये जैसे कि पहला चित्र देखे तो लड़का पढ़ रहा है। फिर दूसरा चित्र देखे कि मोर है वो नाच रहा है। बारिश होती है उसके बाद में मोर नाचता है। फिर थर्ड चित्र में कि लड़की दौड़कर कहीं जा रही है। फिर चौथा चित्र दिया गया है कि लड़का पानी पी रहा है, लड़का पानी खड़ा खड़ा पी रहा है। फिर पांचवा चित्र है, लड़का क्या कर रहा है, स्नान कर रहा है। फिर छठा चित्र है, वो स्वच्छता के बारे में दिया है कि लड़का है वो कूड़ेदान में कीड़े का छिलका डाल रहा है। फिर सातवां चित्र है, उसमें लड़का क्रिकेट खेल रहा है अपने मित्रों के साथ। फिर आठवां चित्र, धोबी है वो कपड़े धो रहा है। फिर नौवां चित्र है कि पहिए वाली कुर्सी पर लड़, लड़का बीमार लड़के को पहिए वाली कुर्सी पर बिठाकर ले जा रहा है। बालक क्या कर रहा है, बालक सो रहा है। फिर नेक्स्ट चित्र में जो सब्जी बेचने वाला होता है फेरी वाला, वो साग सब्जी बेचने जा रहा है, क्योंकि उसमें केले भी दिखाई दे रहे हैं, फल भी है और शाक भाजी भी है। फिर बारहवां चित्र है, लड़का पौधों को पानी दे रहा है। तो बच्चों यही सेंटेंस है वो आपको चित्र देखकर खुद से बनाना है। अब नेक्स्ट पेज में जो दिया गया है hindi नाम है उनका, आपको english और hindi दोनों नाम दिया गया है। जैसे कि टेलीफोन को हम क्या कहेंगे, दूरभाष, वैसे ही मोबाइल को भ्रमणभाष कहते हैं। फिर कैलकुलेटर को गणन यंत्र कहते हैं। computer है उनसे संगणक कहते हैं। टीवी है उसे दूरदर्शन कहते हैं। रेडियो तो आकाशवाणी, टेप रिकॉर्डर ध्वनि मुद्रण यंत्र, फैक्स को क्या कहते हैं, चित्र संदेश, इंटरनेट को आंतरजाल। आंतरजाल कहेंगे तो कम बच्चों समझेंगे, लेकिन अगर हम बताएंगे कि इंटरनेट तो दादा भी समझ जाएंगे और छोटा बच्चा भी समझ जाएंगे। तो बच्चों ये है हमारी पोयम जय विज्ञान की। आपको इसके आंसर है वो सी डब्ल्यू बुक्स में लिखना है, एक बार पोयम भी लर्न करनी है और अच्छी सी हैंड राइटिंग में। Thank you.